Welcome to our channel pharma lecture. So guys, कैसे हो आप सब? इस video में हम देखेंगे Pharmaceutical microbiology के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और साथ में गाइस हम देखेंगे कौन-कौन सा टॉपिक हमें पढ़ना है, किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, कौन सा टॉपिक कितने मार्क्स का आता है और जो यूनिट्स है ना, यूनिट वन से यूनिट फाइव तक ये एक यूनिट कितने मार्क्स का आता है, यानी हम एवरी डिस्कशन करेंगे। और ये गाइस video ज़्यादा बड़ी नहीं होने वाली है, छोटी video होने वाली है, तो गाइस कंप्लीट वॉच करें और देख लेंगे सबसे पहले कौन-कौन से टॉपिक है, उसके बाद देखेंगे कि किस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन जो है यहाँ से हमें पढ़ना है टॉपिक्स, वो है history of microbiology. Ten marks में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब इसके अंदर टू मार्क्स में कंपलसरी है कि आना ही आना होता है, एक से दो क्वेश्चन, कई बार दो क्वेश्चन दे देता है, अदरवाइज एक क्वेश्चन। और सेकंड में आता है branches, scope and importance of microbiology. मैंने ये तीनों टॉपिक्स लिखे हैं because क्या होता है कभी कभार ये सेवन मार्क्स में देना हो तो स्कोप और इंपॉर्टेंस देंगे, अदरवाइज तीनों दे देंगे तो टेन मार्क्स के लिए हो गया ये क्वेश्चन। प्रोकैरियोट्स यूकैरियोट्स ईजिली आप कर लोगे, सेवन मार्क्स में ये क्वेश्चन आता है। और गाइस मैंने इसके लिए स्पेसिफिक video भी बनाई थी आपके लिए, structure, ultra structure and morphological classification of bacteria, seven marks में बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट ऑफ द टाइम आया गया है ये क्वेश्चन। और इसमें ग्रोथ कर्व और फैक्टर्स अफेक्टिंग बैक्टीरिया ग्रोथ, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये सेवन मार्क्स में गाइस आता है। और ये सिर्फ इतना ही पार्ट पूछ लेता है, बट मैंने आपको ये भी बोला है पढ़ लेने के लिए ताकि अगर आ जाए तो अटेंड कर लो। Growth curve, isolation of pure culture seven marks में इंपॉर्टेंट है। अब माइक्रोस्कोपी में ज़्यादा important phase contrast microscopy most of the time, और जिस बार मतलब ये क्वेश्चन ना आया उस दिन ये क्वेश्चन आएगा इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी। तो ये दोनों आप कर लोगे तो एक क्वेश्चन कंफर्म आप सॉल्व कर दोगे, सेवन मार्क्स आपके यहाँ से आ जाएंगे। और सेवन मार्क्स के लिए आपको ये सारा पढ़ना पड़ेगा, जैसे कि अल्ट्रा स्ट्रक्चर और स्कोप इम्पोर्टेंस और आइसोलेशन ऑफ प्योर कल्चर, तब जाकर के एक क्वेश्चन वहाँ से आप अटेंड कर पाओगे। तो यहाँ पे जो बनते हैं क्वेश्चंस, दो से तीन क्वेश्चन टू मार्क्स में पूछे जाते हैं। एक क्वेश्चन आपका टेन मार्क्स में, अगर एक क्वेश्चन टेन मार्क्स में आ गया तो सेवन मार्क्स में सिर्फ एक ही आएगा। अदरवाइज क्या होता है कि सेवन मार्क्स में दो क्वेश्चन आ जाते हैं और टेन मार्क्स में नहीं आता है, और टू मार्क्स में दो क्वेश्चन आ जाते हैं। दैट मीन्स आपके ये फोर और फोर्टीन, एटीन मार्क्स ईजिली, मतलब कम से कम एटीन आ रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेंटी टू तक आते हैं, इससे ज़्यादा नहीं गया है। सो गाइस देख लो, यूनिट वन आपको अच्छे से करना है, एटलीस्ट एटीन मार्क्स आ रहे हैं कम से कम। सो, अब देख लेते हैं क्वेश्चन पैटर्न। सो, यहाँ पे आप गाइस देख सकते हो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि मैंने आप, आपको अभी बताया था यूनिट वन से। तो आप यहाँ से यूनिट वन से देख सकते हो कौन कौन सा क्वेश्चन बनता है और किस टाइप से पूछा जाता है। Write in details about scope and application of pharmaceutical microbiology, ten marks में ये पूछा गया है। वही अगर सेवन मार्क्स में देखें तो अल्ट्रा स्ट्रक्चर और मॉर्फोलॉजिकल क्लासिफिकेशन ऑफ बैक्टीरिया। वही अगर टू मार्क्स में देखें तो यहाँ से आप देख सकते हो कौन सा क्वेश्चन आया हुआ है टू मार्क्स में। और असेप्टिक नहीं आया है यहाँ पे, डिसइनफेक्टेंट्स नहीं, असेप्टिक एरिया। गाइस यहाँ पे देखो तो टेन मार्क्स का एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आ गया सेवन मार्क्स से, तो यहाँ पे सेवनटीन मार्क्स यहाँ पे बैठ गए। बट वही अगर एक और क्वेश्चन पेपर है मेरे पास, यहाँ पे आप गाइस देख सकते हो इसलिए इस क्वेश्चन पेपर में गाइस जो टेन मार्क्स में क्वेश्चन नहीं बना है, अगर टेन मार्क्स में नहीं आएगा तो डेट मीन्स सेवन मार्क्स में दो क्वेश्चन तो आना ही है। एक आ गया फैक्टर्स अफेक्टिंग बैक्टीरिया ग्रोथ और एक क्वेश्चन आ गया फेस कॉन्ट्रास्ट माइक्रोस्कोपी, यानी सेवन सेवन फोर्टीन मार्क्स के तो यही हो गए दो क्वेश्चंस। और अगर टू मार्क्स में देखें तो ये रहा एक two marks, two marks, two marks, यानी तीन क्वेश्चन आपके, यानी सिक्स मार्क्स यहाँ पे आ गया, फोर्टीन और सिक्स हो गए ये ट्वेंटी मार्क्स। तो यहाँ पे गाइस देख लो, मैंने इसलिए आपको लिखवाया था एक एवरेज कि 18 से 22 मार्क्स यहाँ पे बनते हैं और किस टाइप से क्वेश्चन आया है वो भी ये आप सबको मैं प्रोवाइड करवा दूंगा टेलीग्राम पे भी और व्हाट्सएप ग्रुप पे भी। सो थोड़ा सा वेट कर लेना गाइस। अब देख लेते हैं यूनिट टू। गाइस जो यूनिट टू है उसके अंदर जो स्टेनिंग टेक्निक्स है, simple staining, gram staining, acid fast staining, ये तीनों आपको करनी है। इसलिए क्वेश्चन की अगर कोई बड़ा क्वेश्चन बन गया तो इन तीनों के बारे में पूछ लेगा, otherwise most of the time जो क्वेश्चन बना है वो पूछा गया है जील नीलसन स्टेनिंग के बारे में, सेवन मार्क्स में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, यानी ये लगातार आ जाता है ये क्वेश्चन जो है। मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा है कि पिछले साल आया और उससे पिछले साल आया, तो पिछले साल आप जाके देखोगे तो ये क्वेश्चन आया पड़ा है। और I M V I से टेस्ट कंफर्म नहीं होता, ये कभी भी दे देता है। अगर किसी दिन जील नीलसन स्टेनिंग नहीं आया तो I M V I से टेस्ट दे देगा। और यहाँ से स्टरलाइजेशन मैंने तीनों बोला है, तीनों पढ़ लोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। इन्हीं तीनों के अंदर ये क्वेश्चन आता है, हॉट एयर ओवन, ऑटोक्लेव और ड्राई हीट, मॉइस्ट हीट सब इसी के अंदर आता है। तो अगर स्टरलाइजेशन आप कंप्लीट कर लोगे तो बेटर रहेगा, बिकॉज एक क्वेश्चन और वो भी लॉन्ग में स्टरलाइजेशन से कंफर्म बनता ही बनता है, और एक क्वेश्चन एसिड फास्ट स्टेनिंग से बन जाए तो यानी आपके सेवन सेवन फोर्टीन मार्क्स या फिर टेन और सेवन सेवनटीन मार्क्स ईजिली यहीं पे बन गए, सिर्फ आपको इतने टॉपिक्स पढ़ने से, कोई ज़्यादा टॉपिक्स नहीं है। और आई होप आपने ये सब क्वेश्चन पढ़ भी लिया हो। तो दो क्वेश्चन बनते हैं टू मार्क्स में और एक क्वेश्चन टेन मार्क्स में आएगा तो फिर एक ही क्वेश्चन आएगा सेवन मार्क्स में, अदरवाइज यहाँ से दो क्वेश्चन सेवन मार्क्स से यहाँ से आएंगे और दो क्वेश्चन टू मार्क्स से यहाँ से। Most of time, most of the time देखा गया है एक क्वेश्चन टेन मार्क्स और एक क्वेश्चन सेवन मार्क्स और दो क्वेश्चन टू मार्क्स के यहाँ से बनते हैं यूनिट टू से। तो एवरेज हो गया एटीन से ट्वेंटी वन मार्क्स। अब आते हैं यूनिट थर्ड। मैं आपको क्वेश्चंस भी दिखा दूंगा, बट एक बार पहले ये डिस्कशन कर लेते हैं। यूनिट थर्ड में जो क्वेश्चन बनते हैं, मॉर्फोलॉजिकल क्लासिफिकेशन और रिप्रोडक्शन या replication and cultivation of fungi और वायरसेस के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ लेना है आपको। ये क्वेश्चन मतलब कि ऐसा नहीं है कि लगातार आए, समटाइम्स ड्रॉप होके आ जाता है ये क्वेश्चन, तो इसलिए इम्पॉर्टेंट है, इसको करना पड़ेगा आपको।
और मोस्ट ऑफ द टाइम जो क्वेश्चन पूछा जा गया है वो है डिसइनफेक्टेंट के बारे में। डिसइनफेक्टेंट के बारे में एटलीस्ट टेन मार्क्स में भी आया है और सेवन मार्क्स में भी आया है, तो गाइस देख लो डिसइनफेक्टेंट आपको छोड़ना नहीं है, डिटेल में करना है। एंटीसेप्टिक इसलिए लिखा है कि टू मार्क्स में ये मोस्ट ऑफ द टाइम पूछा गया है। बैक्टीरियोस्टैटिक बैक्टीरियोसाइडल टू मार्क्स में भी पूछा गया है और लॉन्ग में भी सेवन मार्क्स में भी पूछा गया है। इसका इवेल्युएशन। स्टेरिलिटी टेस्टिंग एक अकेला क्वेश्चन जो कि मोस्ट ऑफ द टाइम आया हुआ है इन सबसे ज़्यादा, मतलब कि एक डिसइनफेक्टेंट और एक स्टेरिलिटी टेस्टिंग, ये दो question most of the time every time आते ही रहते हैं। आपस में कंपटीशन करते हैं, कभी ये आ गया कभी वो आ गया, बट डिसइनफेक्टेंट ज़्यादा आया है स्टेरिलिटी टेस्टिंग से भी। टू मार्क्स क्वेश्चन दो से तीन बनते हैं, एक क्वेश्चन टेन मार्क्स और एक ही क्वेश्चन सेवन मार्क्स, यानी इन दोनों में से कोई एक ही आएगा, सेवन मार्क्स का आएगा नहीं तो टेन मार्क्स का आएगा, दोनों नहीं आ सकता यहाँ पे। और टू मार्क्स में यानी ये जो यूनिट है वो थर्टीन से फिफ्टीन मार्क्स के लिए है गाइस, और इसमें ज़्यादा टॉपिक्स तो आपको करने नहीं है, एक स्टेरिलिटी टेस्टिंग करना है, एक डिसइनफेक्टेंट करना है और फंजाई और वायरसेस के बारे में पढ़ना है, बस। ये सब तो छोटे छोटे टॉपिक्स हैं, इनको आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, जो डिटेल में जाना है वो है। और इसमें आपको इतने से टॉपिक्स के लिए इतना ज़्यादा नंबर सही है, पढ़ना चाहिए। अब यूनिट फोर, यूनिट फोर में एसेप्टिक एरिया पूछा गया है, लेमिनार फ्लो इक्विपमेंट्स के बारे में पूछा गया है डिटेल में, यानी सेवन मार्क्स, हाँ सेवन मार्क्स में ही आया है, टेन मार्क्स में तो नहीं है इतना डिटेल में। माइक्रोबियल ऐसे विटामिन्स एंटीबायोटिक्स के बारे में पढ़ना है, वी ट्वेल्व स्ट्रेप्टोमाइसिन जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इन दोनों के बारे में अच्छे से पढ़ लेना गाइस। और यहाँ से जो बनता है इलेवन से नाइनटीन मार्क्स, नाइनटीन मार्क्स इसलिए मैंने बोला बिकॉज एक टाइम पे क्या हुआ था, असेप्टिक एरिया आ गया था और laminar flow equipment ten marks और ये सेवन मार्क्स, सेवनटीन मार्क्स तो ऐसे बन गए थे और एक टू मार्क्स का क्वेश्चन यानी नाइनटीन मार्क्स ईजिली बन गए थे। But most of the time देखा गया है एक सेवन या एक टेन में आएगा और एक से दो क्वेश्चन टू मार्क्स में, अगर सेवन मार्क्स में बनता है तो दो क्वेश्चन बन जाएंगे टू मार्क्स के लिए, अदरवाइज टेन मार्क्स से बनता है तो एक ही क्वेश्चन बनेगा टू मार्क्स के लिए। सो, इस टाइप से यूनिट फोर आएगा। यूनिट फाइव के बारे में देखेंगे तो यहाँ से type of spoilage and factors affecting microbial spoilage, यानी फैक्टर अफेक्टिंग माइक्रोबियल स्पॉइलेज बहुत बार पूछा गया है। टाइप्स ऑफ स्पॉइलेज तो मैंने पुटअप कर दिया, अगर ना आए तो ये क्वेश्चन बन जाएगा, इसलिए मैंने ये पुटअप किया है। Animal cell culture, transform cell culture और एप्लीकेशन ऑफ सेल कल्चर, ये गाइस आते रहते हैं, मतलब कि यहाँ से कंफर्म नहीं रहता यूनिट फाइव से, बट ये वाला क्वेश्चन ज़्यादा कंफर्म रहता है कि मोस्ट ऑफ द टाइम पूछा गया है। वेटेज है इलेवन से फोर्टीन मार्क्स, एक क्वेश्चन सेवन मार्क्स में कंफर्म, एक क्वेश्चन टू मार्क्स में कन्वर्ट, बट ये टेन मार्क्स वाला कंफर्म नहीं होता। सो क्वेश्चन पेपर आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस ये आप क्वेश्चन पेपर देख सकते हो, यहाँ से जो क्वेश्चन पैटर्न है ये सब मैं आपको व्हाट्सअप ग्रुप और टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा, जहाँ पे आप इजीली वहाँ से आप देख सकते हो पैटर्न्स को। तो मैं आज ही सेंड कर दूंगा इवनिंग तक। So thanks for watching our video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।